नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HPSSC का प्रीवियस पेपर। जो HPSSC का प्रीवियस पेपर है, इसका आज हम पॉलिटी का सेक्शन जो है वो डिस्कस करेंगे और डिटेल से डिस्कस करेंगे ताकि आपको जो है आपके आने वाले हर एक एग्जाम में हेल्प मिल सके, जैसे कि पहले भी मिलती रही है। क्वेश्चन नंबर 179 से अभी हम स्टार्ट करेंगे। बोलते हैं the convention that once a speaker all the always a speaker is followed in. तो बोलते हैं एक बार स्पीकर हमेशा एक स्पीकर, ये परंपरा जो है इसका पालन कहाँ पर होता है। तो अगर हम बात करें कि इस परंपरा का पालन कहाँ पर होता है, तो ये होता है यूके में। ऑप्शन है यूनाइटेड किंगडम जो है वो सही आंसर है। तो ये ध्यान रखना है। अगर हम इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग स्पीकर की बात करें, देखो स्पीकर से रिलेटेड क्या क्या क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन एक पूछा जाता है कि सबसे पहले स्पीकर कौन थे लोकसभा के। सबसे पहले स्पीकर थे लोकसभा के जी वी मावलंकर, इनका नाम आपने ध्यान रखना है। क्वेश्चन बनता है कि लोकसभा के जो स्पीकर हैं वो किसके द्वारा जो है वो चुने जाते हैं, किसके द्वारा इलेक्ट किए जाते हैं। लोकसभा के स्पीकर जो हैं वो लोकसभा के मेंबर्स के द्वारा ही जो है वो इलेक्ट किए जाते हैं। तो ये क्वेश्चन आपने साथ में ध्यान रखना है। और पहले स्पीकर आपने ध्यान रखना है। प्रेजेंट में तो आपको पता है कि ओम बिरला जो है वो स्पीकर हैं, तो उनका नाम भी ध्यान रखिए। अगर हम यूके के कॉन्सेप्ट में बात करें तो ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से हमने क्या क्या चीज़ें अडॉप्ट की हैं अपने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, वो क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन में कॉन्स्टिट्यूशन से हमने parliamentary form, parliamentary type of government जो है ये फॉर्म हमने वहाँ से अडॉप्ट की हुई है। लेजिस्लेटिव जो प्रोसीजर होता है वो भी हमने वहाँ से अडॉप्ट किया हुआ है ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से। कैबिनेट सिस्टम हमने वहाँ से अडॉप्ट किया हुआ है। सिंगल सिटीजनशिप सबसे इंपॉर्टेंट जो पूछा जाती है वो सिंगल सिटीजनशिप है, वो भी हमने ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से अडॉप्ट की हुई है, वो भी आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 80। क्वेश्चन नंबर 180 में बोलते हैं betting and gambling is listed in which list of Indian constitution. तो बोलते हैं बैटिंग हो गया, गैम्बलिंग हो गया, यानी कि पनन और जुआ, ये दोनों जो है वो कौन सी लिस्ट में आती हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की, तो ये दोनों जो है वो स्टेट लिस्ट में आती हैं। ऑप्शन बी सही आंसर है। अब ये दोनों स्टेट लिस्ट में आती हैं तो आपने क्या ध्यान रखना है कि हमारा जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है इसमें तीन तरह की लिस्टें जो है वो मुख्य रूप से बनाई गई हैं। अब ये तीन तरह की लिस्टें कौन कौन सी हैं, इसमें एक तो आपकी स्टेट लिस्ट आती है, इसमें आपकी यूनियन लिस्ट आती है, इसमें तीसरे नंबर की जो लिस्ट आती है वो आती है कंकरेंट लिस्ट। तो ये तीन तरह की लिस्ट जो है वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आती हैं, ये तीनों की तीनों इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर जब स्पेसिफिक रूप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो वो अलग अलग लिस्ट के बारे में पूछे जाते हैं। तो मैं आपको मुख्य रूप से स्टेट लिस्ट के बारे में सबसे पहले बताता हूँ। स्टेट लिस्ट में कौन कौन से सब्जेक्ट आते हैं। स्टेट लिस्ट में एक तो आपका ये गैम्बलिंग आ गया, बैटिंग आ गया, इसके अलावा यहाँ पर आपके थिएटर्स आ जाते हैं, मार्केट आ जाता है, फिशरीज आ जाता है, लोकल टाइप की गवर्नमेंट जो होती है वो यहाँ पर आती है, प्रिजन आपका, एग्रीकल्चर आपका, हेल्थ और सैनिटेशन जो है, पब्लिक हेल्थ जो है वो भी इंपॉर्टेंट पूछा जाता है, और पुलिस जो है वो भी स्टेट लिस्ट में आती है। तो ये स्टेट लिस्ट के बारे में ध्यान रखिए। इसके अलावा यूनियन और कंकरेंट लिस्ट यहाँ पर दी गई है। तो यूनियन लिस्ट में क्या क्या आता है, अगर हम यूनियन लिस्ट की बात करें तो यूनियन लिस्ट में जो है आपका एक तो atomic energy, currency, banking, foreign affair, defence, interstate trade, commerce, census, audit, ये सब जो है आपकी कहाँ पर आती हैं, ये आपकी आती हैं यूनियन लिस्ट में। और कंकरेंट लिस्ट में क्या क्या आता है, तो कंकरेंट लिस्ट में आपकी education, forest, weight and measure और वाइल्ड एनिमल, बर्ड, ये सब चीज़ें जो हैं कहाँ पर आती हैं, कंकरेंट लिस्ट में आती हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे कि family planning, electricity, labour, economic and social planning, ये सारी कंकरेंट लिस्ट में ही जोड़ी गई हैं। तो ये आप इन लिस्ट के बारे में ध्यान रखिए। 181 क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं which writ is issued by a high court और the supreme court to compel an authority to perform a function that it was not performing. तो बोलते हैं एक प्राधिकारी जो अपना कार्य नहीं कर रहा था उसे करने को बाध्य करने हेतु उच्च न्यायालय अथवा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा कौन सा समादेश जारी किया जाता है। तो इसके लिए जो रिट इशू की जाती है वो आपने ध्यान रखना है, रिट ऑफ मैंडमस जो है वो इशू की जाती है, परम समादेश जो है वो जारी किया जाता है। अगर हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में बात करें कि कितनी तरह की रिट आती हैं, सबसे पहला क्वेश्चन बनता है कि कितनी तरह की रिट आती हैं, तो पांच तरह की रिट आती हैं। कौन कौन सी टाइप की रिट आती हैं पहले तो वो भी पता होना चाहिए। तो हम इन अलग अलग टाइप की रिट्स के बारे में जानें जो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आती हैं, पांच तरह की। सबसे पहले आती है इनमें मैंडमस रिट। सबसे पहले कौन सी आई, मैंडमस रिट। और दूसरे नंबर पर आती है हैबस कॉर्पस रिट, तीसरे नंबर पर आती है प्रोविजन रिट, चौथे नंबर पर आती है सेरेटोरी रिट और पांचवें नंबर पर आती है कियो वरंटो रिट। तो ये पांच तरह की रिट आपने ध्यान रखनी है। यहाँ पर बात की जा रही है मैंडमस रिट की, तो कई बार इस रिट का मतलब पूछ लिया जाता है। इस रिट का मतलब होता है we command. तो इसका क्या मतलब होता है, we command इसका मतलब होता है। और साथ में आपने ध्यान रखना है कि ये रिट जो है वो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जब इशू की जाती है तो कौन से आर्टिकल के तहत आती हैं, तो ये आर्टिकल 32 के तहत इशू की जाती हैं सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। अगर इशू करनी है हाई कोर्ट ने तो high court article number 226 के तहत इशू करेगा, 226 नंबर आर्टिकल के तहत, वो भी आपने ध्यान रखना है। तो ये रिट्स के बारे में हो गया, बस इतना ध्यान रखिए। अगला क्वेश्चन है, बोलते हैं who said about Ram rule through village rule. तो ये किसने कहा था कि ग्राम राज्य द्वारा राम राज्य। तो ये स्टेटमेंट ऑब्वियसली किसने दी होगी, महात्मा गांधी ने दी होगी, क्योंकि ये ग्राम रूल पर जो था वो विलेजेस के ऊपर काफ़ी फोकस करते थे। इनका एक आर्टिकल जो मैं बहुत बार आपको बताता हूँ वो है आर्टिकल नंबर 40, 40 नंबर आर्टिकल जो है वो महात्मा गांधी जी के द्वारा, महात्मा गांधी जी के प्रिंसिपल से लिया गया है और directive principle of state policy में ये ऐड किया गया है। इसमें बात की गई है फॉर्मेशन ऑफ विलेज पंचायत की, ये आर्टिकल नंबर 40 में बात की गई है। अगर हम और भी आर्टिकल्स की बात करें तो आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सी शेड्यूल इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का ऐसा है जो विलेजेस या फिर पंचायत के बारे में बात करता है। तो पंचायत के बारे में जो आपका शेड्यूल बात करता है वो शेड्यूल नंबर ग्यारह जो है वो पंचायत के बारे में बात करता है। वो ध्यान रखिए सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट ये भी पंचायती राज की बात करती है। तो ये बेसिक सा हो गया यहाँ से। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं the constitution of India is design to work as a unitary government. तो बोलते हैं भारत का संविधान एक ऐकिक शासन के तौर पर कार्य करने के उद्देश्य से बनाया गया है। तो अगर हम बात करें कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की जो डिज़ाइन किया गया है यूनिटरी गवर्नमेंट की, तो वो कौन से टाइम में होता है? वो होता है आपका in time of emergency. Option B जो है वो सही आंसर है। इन टाइम ऑफ इमरजेंसी जो है ये डिज़ाइन किया गया है to work as a unitary government. वैसे आपको पता है कि हमारा जो सिस्टम है वो कैसा सिस्टम है, वो क्वेसी फेडरल सिस्टम है। वैसे फेडरल सिस्टम इस तरह का सिस्टम होता है जहाँ पर स्टेट और सेंटर के बीच में इक्वल पावर जो है वो डिवाइड की गई होती हैं, परंतु हमारे पास ऐसा नहीं है। हमारे पास सेंटर के पास ज़्यादा पावर होती है और स्टेट के पास थोड़ी कम पावर होती है। और ये जो यूनिटरी सिस्टम होता है ना, इसमें क्या होता है, इसमें होता है कि जो सेंटर होती है ना वो सुप्रीम होती है, जो सेंटर ने कह दिया वही फाइनल है, स्टेट के पास कुछ ज़्यादा पावर नहीं होगी। सेंटर ही जो है वो सुप्रीम है। ये यूनिटरी सिस्टम में होता है और ये कब होता है, ये इमरजेंसी के टाइम में ही होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 129, बोलते हैं पार्लियामेंट और a state legislature can declare a seat vacant if a member absent himself without permission for the session for. तो बोलते हैं बोलते हैं संसद अथवा एक राज्य विधानमंडल किसी सीट को रिक्त घोषित कर सकता है यदि सदस्य बिना अनुमति के जो है वो अपने सत्तर से अनुपस्थित रहता है कितने समय तक। देखो अगर कोई भी मेंबर ऐसा है जो सेशन में नहीं आता है और उसकी इजाज़त भी नहीं लेता, यानी कि बताता नहीं है कि वो एब्सेंट रहेगा इतने दिन या फिर कुछ भी, तो विदाउट परमिशन जब वो एब्सेंट रहता है सिक्सटी डेज़, तो कितना सिक्सटी डेज़ आपने ध्यान रखना है, तो उसको सस्पेंड कर दिया जाता है वहाँ से। आपने ध्यान रखना है एब्सेंट अगर वो कर होता है वहाँ से तो उसकी सीट को खाली घोषित कर दिया जाता है। ऑप्शन बी सही आंसर है। परंतु सिक्सटी डेज़ का टाइम यहाँ पर दिया गया है कि सिक्सटी डेज़ तक बिना बताए अगर वो नहीं आता, उसका कुछ पता नहीं चलता, तो सिक्सटी डेज़ तक जो है आ, नहीं आएगा तो उसकी सीट वेकेंट घोषित कर दी जाएगी, ये ध्यान रखिए। और आपको पता है जब कोई भी पर्सन, कोई भी ऐसा पर्सन है जो दो जगह से चुना गया है, जैसे मान लीजिए कोई राज्यसभा का सदस्य है, राज्यसभा के साथ साथ लोकसभा के इलेक्शन होते हैं, वो वहाँ पर भी कॉन्टेस्ट करते हैं और वहाँ पर भी जीत जाते हैं, तो उनको जो है वो क्या करना होता है, उनको अपनी एक सीट तो खाली करनी पड़ेगी क्योंकि दोनों की दोनों सीटों पर तो वो नहीं रह सकते एट अ एक टाइम में। तो उनको ये कितने टाइम के भीतर करना होता है, तो उनको चौदह दिन के भीतर भीतर जो है वो क्या करना होता है, अपनी एक सीट जो है वो छोड़नी होती है।
जैसे मान लीजिए कोई राज्यसभा से प्रेजेंट टाइम में है, अब लोकसभा के इलेक्शन हुए वो वहाँ पर भी जीत गया, तो उसके पास दो सीटें होगी ना, लोकसभा से भी वो मेंबर है, राज्यसभा से भी वो मेंबर है। तो चौदह दिन के भीतर भीतर जो है अब उसको क्या करना होगा, उसको जो है वो अपनी एक सीट से जो है वो रिज़ाइन करना होगा। ये होता है प्रोसीजर पूरा। वन थर्टी क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं concept of directive principle of state policy has been taken from, तो बोलते हैं directive principle of state policy का कॉन्सेप्ट हमने कहाँ से लिया है, तो ये कॉन्सेप्ट हमने लिया है आयरलैंड से। ऑप्शन बी सही आंसर है। आयरिश की जो गवर्नमेंट है वहाँ से हमने ये directive principle of state policy का कॉन्सेप्ट लिया है। अगर हम आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें, यहाँ से हमने क्या क्या लिया है, तो यहाँ से हमने directive principle of state policy का प्रोसीजर लिया है। यहाँ से हमने nomination of member of Rajya Sabha लिए हैं कि राज्यसभा के जो मेंबर नॉमिनेट किए जाते हैं वो प्रोसीजर लिया है। प्रेसिडेंट के जो इलेक्शन होते हैं वो प्रोसीजर भी हमने आयरलैंड की गवर्नमेंट से ही लिया है। यूके का तो आपने डिस्कस कर लिया। अगर हम कनाडा की बात करें तो कनाडा से हमने क्या क्या लिया है, कनाडा से एक तो हमने फेडरेशन विद स्ट्रॉन्ग सेंटर, यानी कि सेंटर के पास ज़्यादा पावर होगी, वो हमने कनाडा से लिया है। और हमने यहाँ से क्या लिया है, यहाँ से हमने लिया है appointment of state governor by the centre, मतलब जो गवर्नर चुने जाएंगे वो सेंटर, सेंटर गवर्नमेंट के द्वारा चुने जाएंगे, ये भी हमने कनाडा से ही लिया है। और हम यूएसए की बात करें तो यूएसए से हमने एक तो अपना फंडामेंटल राइट्स लिए हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन से लिए हैं, फंडामेंटल राइट्स। और जुडिशरी हमारी इंडिपेंडेंट होगी, ये प्रोसीजर भी हमने कहाँ से लिया है, यूएसए से ही लिया है। प्रेसिडेंट का जो इम्पीचमेंट होता है वो भी हमने यूएसए से ही लिया है। Removal of supreme court and high court जजेस, ये भी हमने यूएस कॉन्स्टिट्यूशन से भी जो है वो लिया है। और ये सब चीज़ें हमने अलग अलग कॉन्स्टिट्यूशन से जो है वो बोरो की हैं और ये क्वेश्चन में क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे भी जाते हैं, तो आपने ध्यान भी थोड़े रखने हैं। अभी देखो हम डिस्कस कर ही रहे थे और अगला क्वेश्चन एग्जाम में पूछा भी गया है। बोलते हैं which constitutional amendment has been established Panchayati Raj institution. तो बोलते हैं कौन सी ऐसी संवैधानिक संशोधन है जो पंचायती राज संस्था को स्थापित करता है। तो कौन सी ऐसी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है, आपने ध्यान रखना है seventy third constitutional amendment, option A सही आंसर है। अगर पूछा जाए कौन से ईयर की है, कई बार मैच करने को दे देते हैं कि कौन से ईयर की है, तो ये 1992 की जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है। ये ध्यान रखना है आपने कि 1992 की है। और आपने ध्यान रखना है कि tenth schedule of Indian constitution जो है वो बात करता है पंचायती राज की, ये भी ध्यान रखना है। साथ में आपने ध्यान रखना है कि आर्टिकल नंबर 243 जी ये भी बात किसकी करता है, ये भी पंचायती राज के बारे में ही जो है वो बात करता है। तो ये आपने दो तीन चीज़ें यहाँ से ध्यान रखनी है जो भी इम्पोर्टेंट यहाँ से बनती है। अब शेड्यूल्स की जब बात हो, हो ही रही है तो मैं इंपॉर्टेंट शेड्यूल्स आपको बता देता हूँ। जैसे कि चौथे नंबर का शेड्यूल हो गया, जो फोर्थ शेड्यूल है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, वो बात करता है allocation of seats in Rajya Sabha. जो राज्यसभा में सीट्स एलोकेट की जाती हैं ना, उनकी बात करता है फोर्थ फोर्थ शेड्यूल।
और आठवें नंबर का शेड्यूल बात करता है डिफरेंट लैंग्वेजेस की जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है। सातवें नंबर का जो शेड्यूल है वो बात करता है division of power between centre and state. तो जैसे कि हमारी यूनियन लिस्ट, कॉन्करेंट लिस्ट और जो तीसरे नंबर की स्टेट लिस्ट आती है वो सारी की सारी सेवन्थ शेड्यूल में जो है वो आती हैं। हमारा जो सिक्स्थ नंबर शेड्यूल है वो बात करता है कि कुछ एक स्टेट्स हमारे ऐसे हैं जिनको स्पेशल प्रोविज़न जो है वो दिए गए हैं एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड, जैसे कि असम, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम, ये स्टेट जो है वो सिक्स शेड्यूल के तहत आते हैं। और ग्यारहवां शेड्यूल आपने जान लिया। दसवें नंबर का शेड्यूल मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है प्रेजेंट टाइम में, ये है एंटी डिफेक्शन से रिलेटेड, तो ये भी आपने ध्यान रखना है। Tenth schedule of Indian constitution, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो ये सारी चीज़ें आपने यहाँ से ध्यान रख लेनी है। सबसे पहले तो आपके लिए एक रीजनिंग का क्वेश्चन है, क्योंकि बहुत दिक्कत होती है रीजनिंग के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, तो 162 क्वेश्चन को आप सॉल्व कर दीजिए और कमेंट में से इसका आंसर बता दीजिए। ठीक है, 162 के बाद 163 क्वेश्चन नंबर देखिए, एंटोनियम पूछा गया है ऑटोनॉमी का। तो आपको पता है ऑटोनॉमी क्या होता है, इसका एंटोनियम इनके अपोजिट मीनिंग आपको बताना है। तो डिपेंडेंस जो है इसका अपोजिट होगा, 163 का ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। आगे है 164, बोलते हैं वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन दिया गया है, बोलते हैं to talk without respect of something sacred और होली। तो उसको क्या बोलते हैं कि किसी के साथ बात करना मतलब विदाउट किसी रिस्पेक्ट के, विदाउट किसी डर के। तो 164 का ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, ब्लैज्मे ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। 165 देखिए यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक्स है, बोलते हैं he dash that he could speak five languages. तो 165 का होगा option B, he boasted, B O A S T E D, he boasted that he could speak five languages. तो 165 का ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। 166 देखिए बोलते हैं ईडियम का मतलब बताना है, तो वहाँ पर ईडियम दिया गया है to wrangle over an ash shadow. तो इसका क्या मतलब होगा 166 का, to quarrel over trifles, option C जो है वो सही आंसर होगा, ये इसका मतलब होगा 166 का। और देखो सबसे इंपॉर्टेंट है TELEGRAM. अगर TELEGRAM पर अभी भी आप नहीं जुड़े हैं तो TELEGRAM ओपन करना अपना, वहाँ से सर्च करना इस तरह से at the rate all exam thirty one, आपको हमारा TELEGRAM चैनल मिल जाएगा। TELEGRAM पर बाईस हज़ार आठ नौ सौ से अधिक लोग जुड़ चुके हैं, तो आप भी जुड़ जाइए अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं। आने वाले एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट होंगी वो आपको TELEGRAM पर सबसे पहले प्रोवाइड करवा दी जाएंगी, जैसे कि पहले भी प्रोवाइड करवाते रहे हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी है। So that's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.